तो स्वागत है दोस्तों आपका मेरे YouTube चैनल पर तो आज हम बात करने वाले Microsoft Word की कुछ ऐसी magic tricks और साथ में कुछ ऐसी shortcut keys के बारे में कि जिससे आपकी जो efficiency है Microsoft Word यूज़ करने की वो 100% बढ़ जाएगी Microsoft Word में ऐसी बहुत सारी facilities है जो हम नहीं जानते तो उन में से आज टोटल में 10 tips आपको सिखाऊंगा Microsoft Word ऐसी software है कि हम सब उससे बरीचीत है हम सब यूज़ करते हैं गर में यूज़ करते हैं ओपिस में यूज़ करते हैं ठीक है तो हम स्टार्ट करते हैं तो दोस्तों हम जानते हैं फर्स्ट मैजिक ट्रिक के चलो मानलो के आपको पैरेग्राफ मैजिक से ला देने हैं अपने वर्ड के पेज पर ठीक है आपको कुछ टाइप नहीं करना है आपको अपने आप ही पैरेग्राफ आ जाए ऐसा कुछ करना है तो वो मैजिक कैसे होता है मैं आपको समझाता हूँ आपको टाइप करना है इस इकवल टो और फिर उसके बाद टाइप करना है एक फंक्शन र, a, and, d that is random और फिर आपको कितने पैरेग्राफ लाने हैं तो मानलो के तीन पैरेग्राफ लाने हैं और three three lines के पैरेग्राफ या three के आसपास तो एक कॉमा लगा के फिर दूसरा three ट्राइप कर देना है और ब्रेकेट को क्लोस कर देना है अब जैसे ही आप एंटर लगा होगे तो आप देख सकते हो कि अपने आपी three paragraphs वर्ड में आ गया है अब जो दूसरी ट्रीक है वो है कि अगर हमें कोई भी वर्ड या कोई भी पैरेग्राफ सिलेक्ट करना है तो हम कैसे करें तो एक common जो टेक्निक है मानलो कि मुझे यहां से सिलेक्शन सुरू करना है तो मैं करसर यहां पर रखके ऐसे left key press करके खिटा जाता हूँ तो हो जाता है ठीक है और shortcut की magic trick क्या है पूरा paragraph सिलेक्ट करने के लिए तो वो है कि आपको triple click लगानी है कोई भी paragraph के बीच में आप करसर रखिए और फिर one two three triple click जैसे ही लगाते है तो वो पूरा paragraph सिलेक्ट हो जाता है फिर से करके दिखाता हूँ मैं suppose यह paragraph सिलेक्ट करना है तो triple click से सिलेक्ट होता है तो वैसे ही आपको अगर कोई word specific word सिलेक्ट करना है मानलो के यह example है वो मुझे word सिलेक्ट करके copy करना है तो मैं double click लगा सकता हूँ ठीक है तो कोई भी word सिलेक्ट करने के लिए double click और कोई भी paragraph सिलेक्ट करने के लिए triple click का use हम कर सकते है फिर अमारी तीस्तरी जो trick है वो यह है कि अगर मानलो के हमें कोई भी जगा पे करनी है तो उसकी long process क्या है कि insert में जाओ और फिर shapes में जाओ और वहां से line सिलेक्ट करो और ड्रॉ करो यह सब भूल जाओ उसकी shortcut trick है आप तीन बार minus की sign type करे 1 2 3 3 times type की और फिर enter लगा दीजिए हो गई line very simple फिर अगर आपको double line draw करनी है तो इसके लिए आपको क्या करना है double line करने के लिए आपको is equal to sign 3 times type करनी है और फिर enter लगा देना है तो उससे double line draw हो जाती है फिर तिसरा जो है वो आपको dotted line draw करनी है ठीक है तो वो कैसे करें तो उसके लिए आपको asterisk sign ठीक है तीन टाइप टाइप करनी है त्री टाइप कर दी हमने asterisk sign और फिर enter लगा दीजिए तो तुरंत ही dotted line हो जाती है और अगर आपको wavy line या zigzag line करनी है तो उसके लिए आपको यह sign का यूज़ करना है तीन टाइम्स और एंटर लगाना है तो ऐसी बहुत सारी तरकीब है अलग अलग टाइप की lines draw करने की फिलाल में यह four lines आपको सिखा रहा हूं तो हमारी चौती जो trick है वो zoom in और zoom out करने के लिए है कोई भी textbook में यह method दी गई है कि यहाँ पर zoom toolbar है वहाँ से हम zooming exist कर सकते हैं ठीक है लेकिन यह long method है क्या करना है sort method है आपको control की press करनी है और फिर mouse को scroll करना है तो आप देख सकते हैं तुरंती आप zooming level का setting कर सकते हैं याद रखिए control की press करके mouse को scroll करना है अमरी जो पांचवी technique है फिप technique वो कुछ ऐसी है कि आपको font की size change करनी है मानलों में यह paragraph select कर लेता हूं ठीक है और मुझे उसकी font size change करनी है तो उसके लिए क्या कर सकते हैं तो control और shift को दबाना है और फिर greater than sign प्रेस करनी है तो आप देख सकते हैं कि font की size बढ़ती जाती है प्रेस चोटी करनी है तो control और shift आप left hand से रबा के रखिए और फिर smaller than sign प्रेस करिए तो आप देख सकते हैं पटापट small और big font हम change कर सकते हैं तो मानलो के मेरा cursor जो है वो पहली line के बीच में है कहीं पे ठीक है मुझे वो line के end तक जाना है तो अगर मैं mouse से click करूँ तो यहां पे click कर सकता हूँ और अगर keyboard यूज़ करना है तो generally हम यह mistake करते है कि right hand side की arrow की डबा के ऐसे move करते है तो उसमें क्या है कि time waste होता है और mouse से करे तो भी अमारा mouse जो है वो keyboard से अमारा हाथ जो है वो keyboard से उठा के mouse पे जाता है तो time लगता है तो उसकी shortcut technique क्या है आपके keyboard पर home और end दो keys है सायद ही आप उसका use करते होगे तो अगर आप end की डबा दो तो आप देख सकते हो cursor वो line के end में चला जाता है और अगर आप home की प्रेस करो तो cursor उसी line के beginning में चला जाता है दूसरा भी use है home और end की का के मान लो आप एक document में काम कर रहे हैं और आपको end of the document जाना है यह तो सिर्थ तीन कैसे जा सकते हो तो उसके लिए keys है control plus end आपको control की प्रेस करके end की प्रेस करनी है तो आप end of the document में चले जाओगे और उसका opposite जैसे ही control home डबाओगे तो आप document के starting में आ सकते हो तो अब हम आगे बढ़ते हैं हमारी seventh technique की और तो वो ट्रीक क्या है वो technique क्या है कि मान लो मैंने ये word जो है उसको select किया उसका color red किया उसको highlight किया ठीक है फिर उसका font size जो है वो थोड़ा सा बढ़ा दिया उसको bold किया italic किया underline किया और इसके font type भी मैंने change कर दी इतना सब मैंने किया ये word के साथ ठीक है अगर मैं ये same thing यहाँ पे भी ये word के साथ भी करना चाहता हूँ कर दू तो वह word copy paste नहीं होगा सिर्फ उसकी format copy paste होगी तो चलो हम practically देखते ये word की मैंने format copy की ये format painter है और फिर अब देख सकते मेरे cursor का shape जो है वो brush की तरह हो गया है और वही brush में इसके उपर लगा दू design तो वही format वहाँ पे paste हो गई तो हमारी eighth trick आठमी trick जो है वो क्या है कि हम किसी भी word का या किसी भी paragraph का case change करना चाहते case change मतलब उसको all capital करना चाहते small करना चाहते मतलब upper case lower case sentence case ये change करना चाहते तो उसकी shortcut की क्या है तो उसके लिए आपको shift key press करनी है और shift key के साथ आपको app 3 डबाना है चलो मैंने ये paragraph select कर लिया अब मैं shift और app 3 डबाता हूँ तो तुरंती वो capital हो जाएंगे तुसरी बार ये toggle है तुसरी बार मैं press करता हूँ तो small हो जाएंगे अब हमारी जो ninth trick है मैं पहले आपको करके दिखाता हूँ के चलो मेरा cursor यहाँ पे है second paragraph के first word के पहले तो हमारे पास arrow keys है मैं right hand side arrow key press करूँ तो हमारा cursor एक-एक letters आगे बढ़ता है एक-एक alphabet या एक-एक space ठीक है तो मुझे ऐसे करना है के एक-एक word आगे बढ़े तो उसके लिए मैं क्या कर सकता हूँ देखो अब एक-एक word आगे बढ़ता है आप देख सकते हो तो उसके लिए बहुत सिंपल सा तरीका है के आप control key press करके फिर कोई भी side की arrow key press करो तो वो तुरंती next word पे चला जाता है आप सोच रहे होंगे के ये तो सिंपल है लेकिन सिंपल है लेकिन जब आप practically use करते हो तब आपको मैसूस होगा के ये सब techniques जो है वो बहुत useful है आपकी speed इससे बढ़ जाती है तो हमारी जो last magic trick या तो magic trick नहीं बोल सकते है shortcut की है वो क्या है कि हम किसी भी file को दूसरे नाम से या दूसरे location पे save करना चाहते है तो usually हम क्या करते है कि file menu में जाते है वहाँ पे से save as option select करते है फिर वहाँ से folder का नाम select करते है और फिर file name देके select करते है तो यह तो बहुत लंबी process हो जाती है छोड़ो यह सब बहुत ही simple technique है हमें क्या करना है simply F12 की press करनी है तो जैसे हम F12 की डबाते है तो तुरंत यह save as dialog box आ जाता है अब हम जो file name रखना चाहते है मानलो में 123 रखना चाहता हूँ तो मैं यहाँ पे 123 टाइप करके save के button में click कर सकता हूँ और अगर मुझे location change करनी है मानलो मुझे यह folder में नहीं करना है किसी और folder में करना है तो भी कोई दिक्कत नहीं है चलो यह folder में चला जाता हूँ वहाँ पे भी कर सकता हूँ तो यह F12 की है वो save us के लिए तो कैसी लगी यह tricks आसा रखता हूँ आपको यह tricks पसंद आई होगी और इसे थोड़ी practice करने के बाद याद कर लेना सिर्फ एक बार वीडियो देखा और बुल गए ऐसा नहीं यह याद करके कभी भी आप Microsoft Word यूज करें अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक करना और साथ में ही चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर करना आगे भी मैं ऐसे बहुत सारे Microsoft Word है, Excel है और साथ में ही Android और WhatsApp की भी नए नए वीडियो लेके आता रहूंगा तो मिलते हैं दूस्तो